Hey guys, finally, AKFI ने Asian Games 2023 के लिए Team India का Probable List अनाउंस कर दिया है, जो यहाँ पे Camp के लिए रहने वाली है, and अब Team India Asian Games 2023 के लिए Preparation स्टार्ट कर देने वाली है, and कौन-कौन से खिलारी सेलेक्ट हुए, because AKFI ने बहुत साथे खिलारी को सेलेक्ट किया है, टोटल 40 पिलेक्ट हुए, Indian Camp के लिए, जिसमें काफी बड़े-बड़े पिलेक्ट मिसिंग है, कौन-कौन से पिलेक्ट हुए, सब कुछ आपको डीटेल में जानने को मिल जाएगा, ते वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को एंड तक जहो देखे इन चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो whatever चैनल को सब्सक्राइब कर लो विगोज ऐसे ही कबड़ी के वीडियो आपको इस चैनल पर देखने को मिलते रहेगे सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Asian Games 2023 कब से सुरू होने वाला विगोज कॉमेंट्स में सबसे पहले यही कॉमेंट आता है कि कब स्टार्ट होगा तो मैं आपको बता दो 23rd September से Asian Games 2023 स्टार्ट होने वाला है लेकिन जो कबड़ी का इवेंट है वो कौन से स्पेसिफिक डेट से स्टार्ट होगा वो क्लियर नहीं हुआ है लेकिन जो में एशन गेम से वो यहाँ पे 23rd September से सुरू होगा और October के मीड़ ओफ तक चलने वाला है अब इससे पहले कि यहाँ पर मैं आपको 40 प्लेयर्स के बारे में बता देना चाहता हूँ आखिर मैं कौन से कैम के बारे में बात कर रहा हूँ तो अगर आपने पिछले साल एक्टिव थे इसी टाइम तो आपको पता होगा कि AKPY ने ऐसे यहाँ पे प्लेयर्स के लिस्ट अनाउंस किये थे तो जो 40 खिलाडी है वो यहाँ पे एक स्पेसिफिक जगह पे जाके ट्रेनिंग करेगे जैसे की प्रो कबड़ी के टीम प्री सीजन कैम करती है लीक से पहले उसी टाइप का होने वाला है और जो जो भी प्लेयर्स स्नुलेक्ट हुए है वो जगह पे द自 investigators होगे वो यहाँ पे जाके देखएगे एंड उनमें से 12 खिलाडी select होगे एंड 2-3 players reserve के तोर पे भी select होगे तो यही एक simple सा चीज एंड इससे एक चीज और clear हो जाता है कि जो squad में उन 40 players में से ही जो squad के players है वो यहाँ पे select होगे Asian Games 2013 के लिए तो I hope जो भी है doubt वो यहाँ पे clear हो गया होगा यहाँ पे मोहीत गोयत यहाँ पे चैदिप दहिया नमबर 4 पे मोहीत नंदल नमबर 5 पे सुरेंदर नारा नमबर 6 पे सौरब नंदल और नमबर 7 पे मीटू सर्मा यह 7 players है जो यहाँ पे हरियाना से select होगे अब यहाँ पे बढ़ते रेल्वेस की तरफ यहाँ पे रेल्वेस से भी 6 players select होगे है नमबर 8 पे पवन कुमार सहरावत नमबर 9 पे परवेस मलिक यहाँ पे नमबर 10 पे रविंदर पहल नमबर 11 पे सुनील कुमार नमबर 12 पे विकास कंडोला नमबर 13 पे नितिन रावल यह खिलाडी रेल्वेस से select हुए है अब यहाँ पे बढ़ते सर्वेसिस की तरफ यहाँ पे सर्वेसिस से total 5 players select हुए है नमबर 14 पे अरजुन देशवाल नमबर 15 पे महेंदर सिंग नमबर 16 पे नवीन कुमार नमबर 17 पे सुर्जीत नर्वाल नमबर 18 पे मंजीत दहिया select हुए है अब यहाँ पे बढ़ते महरास्ट की तरफ यहाँ पे महरास्ट से भी total 7 players select हुए है नमबर 19 पे असलम इनामदार नमबर 20 पे गिरिश एरनाक नमबर 21 पे पंकच मोहीते नमबर 25 पे सुबम सिंदे नमबर 23 पे सिधार दिसाई नमबर 24 पे अकास सिंदे नमबर 25 पे संकर गदा यहाँ पे select हुए है अब यहाँ पे बढ़ते उत्तर प्रदेश की तरफ यहाँ पे शौकिंग ली उत्तर प्रदेश से सिर्फ दो ही खिलाडी स्लेक्ट हुए है नंबर 26 पे रोहीत कुमार एंड नंबर 27 पे अभिशेक सिंग राहुल चौदरी का नाम निकल के नहीं आया जो यहां पे तोड़ा सौक किया है अब यहां पे बढ़ते तमिल लाडू की तरफ तिहां पे तमिल लाडू से भी टोटल दो खिलाडी सिलेक्ट हुए है नंबर 28 पे अभिशेक मनोकरन और 29 पे अभिनेश नदराजन सिलेक्ट हुए है अब बढ़ते राजस्थान की तरफ तिहां पे राजस्थान से भी दो खिलाडी सिलेक्ट हुए है नमबर 30 पे दीपा खुड़ा एंड नमबर 31 पे सचिन तवर यहां पे सिलेक्ट हुए है अब यहां पे बढ़ते पंजाब की तरफ तिहां पे पंजाब से सिर्फ एक ही खिल निटेश कुमार, नंबर 34 पे सुरेंदर गिल, नंबर 35 पे सुभम वलियान, नंबर 36 पे मोहित के सिलेक्ट हुए है। अब यहाँ पे बढ़ते केरल की तरफ यहाँ पे केरल से सिर्फ एक ही खिलाडी सिलेक्ट हुआ है नमबर 37 पे जो यहाँ पे सागर कृष्णन सिलेक्ट हुए है अब यहाँ पे बढ़ते चंडी गर की तरफ यहाँ पे चंडी गर से टूटल दो खिलाडी सिलेक्ट हुए है नमबर 38 पे विजे मलिक, नमबर 29 पे राकेश, एंड आकडी बढ़ते हैं, 36 गर की तरफ यहां पे, 36 गर से भी सिर्फ एक ही खिलाडी सिलेक्ट हुआ है, जो यहां पे दुर्गेश कुमार है, तो अच्छा लगा कि दुर्गेश कुमार यानि कि दुर्गेश नितम, एक अबी कुछ पे लगा सकते हैं, कुछ पे लगा सकते हैं, अब यहां पे फटठ पट बात करते हैं कि कौन से बड़े-बड़े पलेर जो यहां पे sea पे पहला नाम तो मैंने आपको बताा लिया, रहूल चौधरी को इसलेक्ट नहीं किया गया है, पिछले बार केम हुआ था में भी एज का कोई फैक्टर होगा, अधरवाइस यहां पे इनको बाद में ले लिया जाए, यहां पे भरत उडड़ा, भरत उडड़ा भी प्रो कबड़ी सीजन नाइन में काफी अचा परफोर्मेंस दिखाये थे, नरिंदर कंडोला सीजन, मतला कि डेब्यू सीजन में सब् अच्छे defender है, इनको भी select नहीं किया गया, जितना मैंने note किया है, यही कुछ players है, बड़े players जिनको select नहीं किया गया है, और मैं आपको बता दू कि यह जो बड़े players है, राहुल चौदरी, अंकुस राथी, भरत उड़ा, नरिंदर कंडोला, यह अभी भी मुझा लगता है क जो camp के list है उसमें आ सकते है या पिर जब भी squad announce होगा तो selectors इनको select कर सकते है ऐसा कुछ निये कि camp में आपने नहीं लिया है तो आप नहीं select कर सकतो जो बीचाय हो जाए लेकिन यही दुआ करते हैं प्रे करते हैं कि 2018 के time जैसा squad selection हुआ था बैसा ना हो विगोज यहां पर personally मु मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा unfair selection हुआ है अब let's see क्या होता है जो top 12 selection होगा वो अच्छे से हो and क्या आपको इस पर video चीहें किनी comments में जरू बताएगा कि इन 40 खिलाडी जो select हुए इन में से कौन सा top खिलाडी मेरी तरफ से बन सकता है मुझे क्या लगता है अगर आपको इस video चीहें तो comments में जरू बताएगा बहुत ही जल्दी आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा and अभी फिलाल यही update आई थी दो दिन पहले and दो दिन पहले ही मैंने आपको टेलिग्राम पे inform कर दिया था तो ऐसी latest updates के लिए आपको टेलिग्राम को जॉइंड कर लेना है add red filter का बड़ी नहीं तो description ने भी link मिल जाएगा आप पटपट जाके जॉइंड कर लीजिए and इसके साथ video को end करते video आपको अच्छी लगे इस video को like कर दीजे share कर दीजे चैनल को आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो फटफट चैनल को subscribe कर लो because ऐसी ही कबटी के वीडियो आपको इस channel पर देखने को मिलते रहेगे उमीद आपको टाय अच्छी लगी कि मिलते है कौन है interesting वड़े के साथ तब तक लिए thank you for watching guys goodbye